Hello friends, welcome to math easy. Friends, दिया हुआ है इफ ए बटे बी बराबर तीन बटे चार and eight A plus five B बराबर ट्वेंटी टू, देन ए बराबर क्वेश्चन मार्क। ए की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो फ्रेंड्स, ये कंडीशन वाले क्वेश्चन होते हैं, ये क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होते हैं। इसे कैसे सॉल्व करना होता है चलिए सीखते हैं। तो प्लीज वीडियो को एंड तक देखना। सबसे पहला कंडीशन क्या दिया हुआ है उसे आप लिख लीजिए, ए बटे बी बराबर तीन बटे चार। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई अगर कर देंगे हम तो यहाँ पे मिलेगा चार ए, चार का ए में गुणा करेंगे, चार ए बराबर तीन का बी में करेंगे तो तीन बी, ठीक है। अब यहां से हमें देखिए पूछ क्या रहा है, अंत में ए की वैल्यू पूछ रहा है, तो यहां से आप बी की वैल्यू निकाल लीजिए, ठीक है। तो बी की वैल्यू अगर निकालेंगे तो बी बराबर क्या होगा, तीन को इधर भाग कर दीजिए तो चार बट्टे तीन और यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है। अब एक, अब एक वैल्यू इस तरीके से हमने निकाल ली। अब इस वैल्यू को आप ये जो इक्वेशन दिया हुआ है, दूसरी कंडीशन है eight A plus five B बराबर ट्वेंटी टू, इसमें पुट कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दिया हुआ है एट ए प्लस फाइव, अब बी के जगह पे क्या रख दीजिए, चार बटे तीन ए, तो बी के जगह पे हम रख देंगे चार बटे तीन ए, ठीक है, बराबर में कर देंगे ट्वेंटी टू। अब चलिए अब इसको और simplify करेंगे थोड़ा। अब देखिए यहां पे हो गया एट ए प्लस, अब यहां पे क्या हो जाएगा, पांच चौक को बीस बटे तीन ए, पांच का चार में गुणा कर दिए हम, ठीक है। अब बराबर में हो गया बाईस यहाँ पे। अब देखिए अब अगला स्टेप क्या होगा इसका। अब यहाँ पे हम देखिए ये fraction में, ये भिन्न में है, ठीक है, तो भिन्न का जोड़ कैसे करते हैं, तो यहाँ भी देखिए भिन्न, इसको अगर भिन्न में बनाएंगे तो इसका हर हो जाएगा एक, ठीक है, इसका हर एक हो जाएगा। तो यहाँ पे भिन्न का जोड़ करने के लिए एलसीएम ले लीजिए, एक और तीन का जो हर वाले अंक होते हैं उनका एलसीएम लेते हैं। एक और तीन का एलसीएम क्या होता है, तीन होता है, वही हो जाता है, ठीक है। तो एक का तीन में भाग करेंगे तो तीन बार जाएगा, तीन का आठ में गुणा कर दीजिए तो तीन बट्टे चौबीस ए प्लस, और तीन का तीन में भाग करेंगे एक बार जाएगा, एक का गुणा बीस में करेंगे तो बीस ए बराबर में बाईस। अब देखिए चौबीस और बीस को जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, चौवालीस, तो चौवालीस ए बटे तीन बराबर बाईस हो गया, ठीक है। अब यहां से ए की वैल्यू हमें निकालना है, तो ए की वैल्यू निकालना है तो यहाँ पे देखिए जब बराबर का निशान होता है तो बायां पक्ष है दायां पक्ष है, अगर बाएं में भाग में है तो दाहिने तरफ ले जाएंगे तो गुणा में हो जाएगा, जो गुणा में होता है वो भाग में हो जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे ए बराबर, अब ऐसे ए बराबर बाईस है, अब गुणे यहाँ पे तीन भाग में है तो यहाँ पे जाएगा तो गुणे में हो जाएगा और चौवालीस भाग में हो जाएगा। ठीक है, चौवालीस को भाग में कर लीजिए। अब इसको काट लीजिए थोड़ा सा, देखिए बाईस एक कम बाईस और बाईस दूनी चौवालीस। ठीक है, तो यहां से मिल जाएगा हमें तीन बटे दो। तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, तीन बटे दो हो जाएगी और यही हमारा आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स इस तरीके से आपको कंडीशन वाले क्वेश्चन दिए होते हैं तो आपको सिंपली क्या करना होता है कि एक कंडीशन से किसी एक राशि की वैल्यू आप निकाल लीजिए, फिर उसको दूसरे कंडीशन में रख दीजिए, वहां से आपको वैल्यू मिल जाएगी। आप इस क्वेश्चन को ऐसे भी लगा सकते थे, जैसे हमने यहाँ से b की वैल्यू निकाला तो आप a की वैल्यू भी लिख सकते थे, a की वैल्यू बराबर तीन बटे चार बी, तीन बटे चार बी यहाँ पे a की जगह पे रख दीजिए, यहाँ से b की वैल्यू मिल जाती। अब फिर b की वैल्यू आप रख देते यहाँ पे तो a की वैल्यू मिल जाती। ठीक है, तो आंसर सेम आता दोनों कंडीशन में। तो फ्रेंड्स आई होप कि वीडियो पसंद आई होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thank you so much.